नमस्कार MMS designer में आपका स्वागत है आज हम लड़ू को पाल जी का कपड़ा बनाना देखेंगे देखिए यह हमने फैबरिक लिया इस पर हमने लेस अटेच कर लिया है पहले से ही ताकि वीडियो जादा लंबा ना हो और इस पर भी हमने एक पट्टी बना के और लेस अटेच कर लिया है मैंने लेस अटेच कर लिया है अभी देखिए इसे हम बनाना देखेंगे अब इसका मेजर्मेंट हम आपको बता देते हैं इसका मेजर्मेंट जो आएगा वो 27 इंच आपका देख लीजिए लंबा रहेगा कपड़ा अगर आपके पस कम है तो कम ही रखिए हम ज् ज्यादा चोटे हैं तो ज्यादा कम रखिएगा थोड़ा और फिर हम इसको ऐसे करके प्लीट डालके और इसका पैले चुनत तयार कर लेंगे देखिए इस तरह से हम उल्टा साइड में प्लेट देते जाएंगे और इसको हम रेडी कर लेंगे ऐसे ही प्लेट देखिए प्लीट डालके फिल्ट बना लेंगे इस तरह के वीडियो हमाई चैनल पर अप्लोड होते रहते हैं अगर आपको आगे भी देखना है तो चैनल के पर सब्सक्राइब कर लिजे आगे आपको और भी डिजाइन आड्रेस बनाने के लिए मिल जाएंगे यह हम जो है फर्स्ट अभी इसका फ्रिल जो है इसका मेजरमेंट हम लेंगे देखिए कितना है पांच इंच हमारो फ्रिल का मेजरमेंट है देखिए और इसी हिसाब से हमें पट्टी कट करेंगे पांच इंच है तो हम साय 6 इंच का इक पट्टी कट करेंगे तेखिए अगर आपको कुछ भी मेसेज कर सकते हैं देखिए हम यहां से यह पट्टी जो कट किया है इसको उपर की तरफ ऐसे मोड़ते हुए और यहां से एक सिलाई लगाएंगे कि पट्टी कोई मेजर्मेंट नहीं है चोडाई का है साइज जितना है उससे आपको एक डेढ़ी इंच जादा रखना है लेकिन चोडाई का नहीं है इतना लेना है कि हम दबा के उसको सेल सके हम आपको इंस्टर्गाम कर लिंक अपने दे देंगे डिस्क्रिप्शन में आप अब हम इसको क्या है साइड में रखेंगे और एक लंबा सपट्टी लेंगे एक चोड़ा और 11 शड़े ग्यारी इंच लंबा और इसका एक डोरी तैयार करेंगे अगर आप डोरी बनाना नहीं जानते है तो हम लिंक देंस्क्रिप्शन में देंगे आप वहां से चेक कर लि देखिए हम जो है इसको ऐसे मोड़ के रखेंगे और इसको ऐसे मोड़ के और यहां से सिलाई लगा देंगे वीडियो जैदा लंबा हो जा रहा था इसलिए डोरी बनाना हमने यहां पर नहीं बाताया कि इसी तरह से हम जो है इसको मोड़ के और शिल देंगे अगर आपको कोई भी ब्लाउज डिजाइन सूट बनाना या कूछ भी सीखना हो ता हमारे चानल पर हर तरह की वीडियो अपलोड है आप प्लेलिश में जाके चेक कर सकते हैं आपको हर तरह की वीडियो मिल जाएंग देखे यह हमारा फ्रिल रेडी हो गया है अभी हम उपर का जो है वो डेडी करेंगे इसका पार्ट देखे यह हमारा उपर का जो हमने पटिक बना के रखा है लेस लगा के अगर आप इस तरह से जोड़ेंगे तो यह नेक की तरफ जाएगा अगर आप इस तरह से इसको जोड़ेंगे तो यह दोनों जो अमारा गोटा है यह स्लीब की तरफ जाएगा बाजू के तरफ हम इसको इंस तक हम इसको जोड़ देंगे बहुत ही बनाना इजी है सिंपल है कोई दिक्कत नहीं है आप खुद भी बना सकते हैं देखिए यह हमारा जो है उपर का तेयार हो गया अभी इसको हम एक दम सेंटर में लेके बीच से और अटेच कर देंगे इसके साथ सिंपल ही ऐसे करके सिल देना है आपको देखिए यह इस तरह से अटेच हो जाएगा देखे हमारा अटेच हो गया अभी हमारा ड्रेस रेडी हो गया अभी इसको पहनाने के लिए देखे हम आपको बता देते हैं इस तरह से हम करके गोपाल जी के नेक में और फिर पीछे ऐसे बांदें यह निगले गाने कुछ भी नहीं होगा आप ऐसे करके बांदेंगे बढ़ सेट हो जाएक आपको पहना के बीदिखा देंगे kupal जी को अपने देख़े कितना सुन्दर ड्रेस तईार हो गया है बहुत ही यी तरीकाय साथ कर देखे कितना अच्छा फ्रील भी आया है और कितना सुन्दर लग रहा है यह देखिए हम आपने को पाल जी को पहना है कितना अच्छा लग रहा है अगर आपको इस तरह का पगड़ी भी चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप चेक कर लिजेगा चैनल को कि पर सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइब धन्यवाद